अखलेश यादव प्रेस कॉंफरंस कर रहा है केवल इसलिए कि उन्हें पता है कि उसकी किमत कल क्या होगी तो एक तरफ तो जहां ये लूट मची उत्तपदेस में वही अन्याई की सब सीमा तूड़ गई है अभी हमें सुल्तानपुर के परिवार के सदस मिले जिनके बेटा इंजिनियर कोई कर्पना कर सकता है आज के समय पर कि मुँपर टेप लगा दिया जाए हाथ पैर बहां दिये जाए और पीट पीट करके उसकी जान ले ली जाए क्या ये सुल्तानपुर की पहली घटना थी इससे पहले भी इसी तरह की घटना हुई थी अगर आपको याद हो कि भारती जनता पार्टी से संबंद रखें वाले ने एक हत्या की थी वहीं पर सुल्तानपुर में और अभी जो जूटी कहानी पढ़ी जा रही है इंकाउंटर को ले करके कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो न जानता हो कि भारती जनता पार्टी की सरकार में जूटे इंकाउंटर हो गए है हत्या की जा रही है जो मुए शियादव की हत्या हुई है गाउंज से लेकर के आस पास के लोग जानते हैं पुलिस रात में आई ती उठा ले गई पुलिस उठा करके ले गए गई स्टी एफ और सोचिए आप कैसी कहानी गड़ी गई कि उसके पास नया बैक था अमेरिकें टूरिस बैक बताये गया और जब बैक खोला गया तो उसमें भी कपड़े नहीं मिले शोरूम ते खरीते हुए और जो मॉटर साइकल मिली सुनने में आ रहा है कि जो मॉटर साइकल जिसकी चोरी हुई थी कई दुनों वाद है फाय लिखी गई और उसके घर परिवार के लोगों के मा का इनको दर्द समझ में नहीं आ रहा है बेहन के आशू नहीं समझ में आ रहे है और सोचिए कैसा दिमाग इनका सरकार ने कैसी हुश्यारी दिखाई कि चपल में इंकाउंटर कर दिया बताईए कैसा दिमाग इन लोगों का क्या हुश्यारी दिखाई कौन नहीं तस्वीर देख करके बता सकता है कि ये जूटा इंकाउंटर हुआ था और ये पहला जूटा इंकाउंटर नहीं है यूपी का तमाम इंकाउंटरों पे उंगली उठी है जिस समय पहले ए पहला इंकाउंटर नोईडा में जिम इंस्टिक्टर के हुआ था उस समय भी हम लोगे ने कहा था कि पुलिस वालों ने लूठने के लिए दवाब बनाने के लिए हत्या का प्रयास किया है और उस समय भी कारवाई ने उगली है अभी तक जितनी भी हत्या हुई है या इंकाउंटर हुए हैं सबसे ज़्यादा पीड़े परिवार के लोगों के हट्चा के सरकार ने हम लोग नियाय दिलाने के लिए सदन से लेकर के और संगर्स के बीच में भी जाना पड़ेगा तो समाजवादी लोग पीछे नहीं रह सकते और भाजपा ने तो इतने इंकाउंटर के हैं उत्तवपदेश को फर्जी इंकाउंटर की राध्धानी बना दिये नहीं फर्जी इंकाउंटर की राध्धानी बन करके और फिर नकारा रख दिल वाले और दिमाग विनाश कर सकता है विकास नहीं कर सकता जिसकी सोच नकारात्मक हो और जिसका दिल और दिमाग नकारात्मक हो वो विनासी कर सकता है विकास नहीं कर सकता और फिर जो हार्टलेस है उससे उमीद भी क्या करनी है जो हार्टलेस हो उससे उमीद क्या करें हम लोग हलां कि वो वीडियो नहीं चलाना मैं चाहता हूँ जो जिसमें भाषा क्या इस्तिमाल की गई है अगर आप कहेंगे तो मैं वो भी चलवा दूँगा हलां कि वो उचित नहीं है अन-पारलेमेंटरी वर्ड नहीं है अगर दिमाज होता तो चपल में इनकाउंटर नहीं करती है इसलिए जहां यह सरकार लूट कर रही है वहीं इनकाउंटर करके ड़राना चाहती है और केबल बदराम करने के लिए जहनबूच करके ढून ढून करके कि कौन है किसको इनकाउंटर किया जाए वो भी अधिकारी बैठ करके रणीत बनाते है सोचो जो रात बर बैठ करके रणीत बनाएंगे उनसे क्या उम्मीद करोगी नयाएकिया रणीत इसी बात की बनाते हों क्या हत्या करनी है वो हत्या में ना पक्ड़े जाएं तुन से उम्मीद क्या करोगे आप केबल फेक इंकाउंटर नहीं बलकि सम्विधान ने जो अधिकार दिये हैं उन अधिकारों को ये सरकार चीन रही है 79,000 वाले बच्चे कितना अंदूरन कमें सोचें कोई कल्पना कर सकता है लेकिन ऐसी साजिश तर्यंत कि दोनों को भिढ़ा दो आप दोनों को भिढ़ा दो इसलिए भाजबा किसी की सगी नहीं है ना इनकी ना उनकी भाजबा किसी की सगी नहीं हो सकती केबल उन्हें अपना सुआथ सिद्धोना चाहिए इसलिए जहां लूट की गई है उसके कागज आए हैं मैं तो लीड ओपुशन से दोनों सद्रों में कहूंगा कि वाकाईदा पूरी सूची सद्रों में दी जाएगी और समय आने पर कि हम लोग कैसे आगे बढ़ें उस पे भी हम लोग काम करेंगी क्योंकि अभी कुछ नाम आए हैं तस्वीरों के साथ अभी बहुत सारे नाम आना बाकी हैं जिसमें बहुत जिम्मदार अदिकारी भी है और भादे जन्ता पार्टी के बड़े बड़े नेता और पदादिकारी भी है बिलकुल होगा अब इसे होने लगा कोई सवाली नहीं पूछ रहा वह भी बहुत हो अब इसे ही असर दिखाई देने लगा है और कौन नहीं जानता है यहाँ जितने लोग बैठे है मार्केट वैल्यू क्या है सर्कृट रेट कब बढ़ाये गया यह तो कम से कम आपको भी पूछना चाहिए कि जब गरीब से जमीन ली जा रही थी उससे में सर्कृट रेट क्यूरी बढ़ाये गया कम से कम गरीब के घर में दो पैसे ज़्यादा आ जाते लेकिन आप कारोबार करवाना चाहते थे अपने लोगों को लाप पहुचाना चाहते थे